हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल SCHOOL MATHS SIR में। तो कैसे हैं आप सब? चलिए हम NCERT 9th class की मैथ्स पढ़ रहे हैं, जिसका कि हमने चैप्टर नंबर वन स्टार्ट किया है, NUMBER SYSTEM। ठीक है, तो हम EXERCISE 1.5 देख रहे थे, जिसका मैंने क्वेश्चन नंबर चार तक आपको सॉल्व करा दिया है। ठीक, चलिए आज हम क्वेश्चन नंबर पांचवा सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, जो कि इस एक्सरसाइज का लास्ट सवाल है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज का हमारा सवाल क्या है। देखिए स्टूडेंट, आज का जो हमारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, उसमें क्या बोला जा रहा है, rationalise the denominators of the following. ठीक, हमें डिनोमिनेटर का क्या करना है, रैशनलाइजेशन करना है। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इसी प्लेलिस्ट में मैंने इस चैप्टर के इंट्रो वन, टू और थ्री तीन वीडियोस अपलोड किए हैं। अगर आप वो वीडियोस देख लेते हो तो पूरी एक्सरसाइज में आपको कहीं दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, वहां मैंने आपको रैशनलाइजेशन भी बताया है, डिनोमिनेटर का भी और न्यूमरेटर का भी। ठीक है, तो चलिए हम अभी मैं फिर से आपको बताऊंगा, पर आप ये वीडियोस देख लेना तो आपको बहुत आसानी से पूरी एक्सरसाइज समझ में आ जाएगी। ठीक, चलो अभी देखते हैं वन बाई रूट सेवन। ठीक, हमें इसका क्या करना है, रैशनलाइजेशन। तो सबसे पहले रैशनलाइजेशन जो होता है ये न्यूमरेटर का भी होता है और डिनोमिनेटर का भी। तो अब सब आप ये समझो, जब भी p बाई क्यू के फॉर्म का आपको कोई नंबर दिख रहा हो तो p क्या होता है, q, p होता है न्यूमरेटर, ठीक है, और q क्या होता है, ये डिनोमिनेटर होता है। इसको हिंदी में बोलते हैं अंश और इसको बोलते हैं हर। ठीक है, ये न्यूमरेटर और ये डिनोमिनेटर। तो रैशनलाइजेशन जो होता है वो न्यूमरेटर का भी हो सकता है और डिनोमिनेटर का भी हो सकता है। ठीक, कैसे होता है वो मैं अभी बताऊंगा, पर आप ये समझिए कि अंश का भी कर सकते हो आप और हर का भी कर सकते हो। पर हमें यहाँ क्या बोला है, डिनोमिनेटर का करना है, किसका, हर का करना है। इसमें क्या कर दिया उसने, बता दिया कि आपको क्या करना है, डिनोमिनेटर का रैशनलाइजेशन। ठीक है, तो हम डिनोमिनेटर का ही कर देंगे। सबसे पहला सवाल क्या लिखा है, वन बाई रूट सेवन। ठीक, अब क्या करते हैं, सबसे पहले एक चीज और समझ लो कि आप रैशनलाइजेशन करते क्यों। पॉइंट तो ये भी है कि हमें इसको करने की ज़रूरत क्यों है। तो इसका सिर्फ एक ही लाइन में आंसर है कि जो रूट वाले नंबर्स होते हैं, ठीक है, जो नॉन परफेक्ट रूट होते हैं, उनको हटाने के लिए हम क्या करते हैं, रैशनलाइजेशन करते हैं। ठीक है, कि इररेशनल नंबर, ये नॉन परफेक्ट रूट है मतलब इररेशनल नंबर है, तो इररेशनल नंबर को हटाने के लिए या उसकी वैल्यू को कम करने के लिए हम क्या करते हैं, रैशनलाइजेशन करते हैं, जिससे हमें इसको सॉल्व करने में क्या होती है, आसानी होती है। ठीक है, इसलिए क्या किया जाता है, रैशनलाइजेशन किया जाता है। चलिए, तो अब वन बाई रूट सेवन का रैशनलाइजेशन करना है, लेकिन किसका, डिनोमिनेटर का। तो इसको हमें रैशनलाइज करना है मतलब इसको हटाना है। तो हटेगा कब? इसका सिंपल सा लॉजिक है कि आप रूट सेवन जो नीचे दिया हुआ है उसी का मल्टीप्लाइड ऊपर कर दो और नीचे डिवाइड दे दो, ठीक है। तो ऊपर क्या हो जाएगा, रूट सेवन हो जाएगा, और root seven into root seven क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा रूट सेवन का स्क्वायर, स्क्वायर से रूट कट जाता है तो आंसर क्या जाएगा, रूट सेवन अपॉन सेवन, ठीक है। तो डिनोमिनेटर से क्या हो गया, हमारा इरेशनल नंबर हट गया, ठीक है। नीचे क्या था, रूट सेवन, तो हमने क्या किया, इरेशनल नंबर रूट सेवन की वैल्यू डिनोमिनेटर से हटा दी, ठीक। यही रैशनलाइजेशन कहलाता है, क्लियर है। अब अगला देखते हैं क्या लिखा है, one by root seven minus root six. अब जब भी ऐसा लिखा हो तो आप इसको सबसे पहले ब्रैकेट लगा लो, क्योंकि दो डिजिट है ना ये। अब इसका क्या करना है, आपको रैशनलाइजेशन करना है। अभी तो एक ही रूट सेवन दिख रहा था तो हमने ऊपर मल्टीप्लाइड कर दिया, नीचे कर दिया। तो रैशनलाइजेशन करने का मतलब ये है कि सेम नंबर ऊपर भी मल्टीप्लाइड करो और नीचे भी मल्टीप्लाइड करो, ठीक है। ऐसा विथ ब्रैकेट भी लगाना है आपको, क्योंकि दो डिजिट हैं तो मल्टीप्लाइड करने में आसानी होगी। लेकिन अभी मैंने देखो यहाँ साइन नहीं लगाया कोई सा, ठीक है। तो जब यहाँ पर दो डिजिट दिए हों और उनके बीच में कोई साइन दिया हो तो आप डिजिट तो सेम लिखोगे, लेकिन जो साइन है वो क्या करोगे आप, चेंज कर दोगे। यहाँ माइनस है तो यहाँ क्या करना है, प्लस। ऐसा क्यों किया है अभी आपको समझ में आ जाएगा। वन का मल्टीप्लाइड करोगे तो ये तो वैसा ही रहेगा देखो, ठीक है। अब यहाँ क्या बन गया, ए माइनस बी, और यहाँ क्या बन गया, ए प्लस बी। क्या होता है formula, A square minus B square. A square मतलब रूट सेवन का स्क्वायर और बी स्क्वायर मतलब रूट सिक्स का स्क्वायर। क्या जाएगा, root seven plus root six, root से स्क्वायर कैंसिल हो जाता है तो सेवन माइनस सिक्स क्या जाएगा, यहाँ लिख दे रहा हूँ root seven plus root six और अपॉन में आ जाएगा वन, तो हमारा क्या आ जाएगा answer, root seven plus root, ठीक है। तो क्यों किया साइन चेंज करके, क्योंकि ये बनता है form A minus B A plus B, और जो कि होता है A square minus B square, जो कि रूट को क्या करता है, कैंसिल कर देता है, ठीक है। और हमारा रैशनलाइजेशन का मकसद ही क्या है कि रूट को हटाना, इरेशनल नंबर को डिनोमिनेटर से हटाना या न्यूमरेटर से हटाना। जब डिनोमिनेटर का कर रहे हो रैशनलाइजेशन तो डिनोमिनेटर से हटेगा और न्यूमरेटर का करोगे तो न्यूमरेटर से हटेगा, ठीक है। तो अभी डिनोमिनेटर कर रहे हैं इसलिए हमने क्या किया, रूट को हटा दिया। तो रूट को हटाने के लिए सेम नंबर लेते हैं लेकिन साइन क्या कर देते हैं हम, चेंज कर देते हैं, ताकि यहाँ स्क्वायर हो तो ये कैंसिल हो जाए। क्लियर है, आगे समझ में। चलिए अगला सवाल, इसी का क्वेश्चन नंबर थ्री है। तो देखो बहुत आसान है, अभी आप करके आए हो। One by root five plus root two, same number लेना है ऊपर भी, ठीक है, ब्रैकेट हमेशा लगाएं लेकिन साइन चेंज कर देना, तो ऊपर हो जाएगा root five minus root two, ये ऐसा हो जाएगा।
ठीक है, ऊपर वन है तो उसका मल्टीप्लाई करने का सेम वही है लॉजिक, वन से वन वन हो जाएगा। यहाँ a plus b a minus b, आप फिर से लिख लेना उसको, सो रूट फाइव का square a square minus b square, ये हो गया। ये आ गया root five minus root two, ये जाएगा five minus two which is equal to three, तो root five minus root two upon में क्या जाएगा थ्री। क्लियर। नीचे क्या दिया हुआ देखो सेकंड सवाल, मतलब चौथा क्वेश्चन क्या है हमारे पास, रूट सेवन माइनस टू, ठीक है। अब यहाँ रूट नहीं लगा है तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको जो रूल बताया गया उसी पे चलना है। रूट सेवन प्लस टू, यहाँ भी रूट सेवन प्लस टू, ये हो गया, ठीक है। A plus b a minus b, ऊपर तो सेम रहेगा root seven plus root two, यहाँ a plus b a minus b मतलब ए स्क्वायर, तो रूट सेवन का स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर मतलब टू का स्क्वायर, ये हो जाएगा रूट सेवन प्लस टू, ये रूट से तो ये कैंसिल हो गया, सेवन माइनस टू का स्क्वायर कितना होता है, ये होता है फोर, क्या जाएगा root seven plus two upon seven minus four कितना हो गया थ्री। यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। आगे समझ में, पर फिर भी अगर कोई डाउट हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएं, ठीक है। तो thanks for watching, for more update please like share and subscribe.